अब गाईज हम लोग डिसकस करेंगे Chief of Defense Staff के बारे में तो आप लोग को पता ही है कि एक दुखत खबर हमारी कंट्री के अंदर हमारे जो CDS जो है वो आप नहीं रहे है जनरल विपिन रावत इनकी पत्नी और आर्मी बिरिगेडर के साथ 10 और लोग एक हेलिकॉप्टर जिसका लोग को देखने को मिलता है वही पर ही कुनूर घाट है कुनूर घाट तो वही उसी के पास ही यह हेलिकॉप्टर क्राश हो गया जिसमें हमारे Chief of Defense Staff हमारे CDS जनरल विपिन रावत जी वो नहीं रहे तो यह चीज तो आप सभी लोग को पता है बड़ एक्जामेरेशन पूछे जा सकते हैं इस पोस्ट से रिलेटेड आप से कुशन पूछे जा सकते हैं और कुर्णूर घाट भी थोड़ा सा ध्यान में रखो जेग्रफी पॉट्ट अव यू से कुर्णूर घाट कहा पर यह चीज आपसे पूछी जा सकती तो नील गिरीज आप थोड़ा सा ध 1999 में एक कमिटी बनाई गई थी कारगिल समीक्षा कमिटी कारगिल रिव्यू कमिटी इसने सुझाओ दिया था इस कमिटी ने सजिस्स किया था चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की पोस्ट को कि एक ऐसा सिंगल पॉइंट होना चाहिए मिलिटरी एडवाइजर का जो की जो तीनो सर्विसेज हैं हमारी कौनसी कौनसी तीनो सर्विसेज इंडियन आर्मी इंडियन नेवी इंडियन एर फोर्स बट आपसे अगर आम्ड फोर्स की बात की जाए अक्सर लोग क्या गलती करते हैं जब उनसे पूछा आता है आम्ड फोर्स के बार में कि हमारी कंट्री के बेंट इंडियन Coast Guard को भूल जाते हैं, तो आप ध्यान रखिएगा सभी लोग, कि हमारी जो Armed Forces हैं, वो तीन नहीं है, वो चार हैं, इंडियन Army, इंडियन Navy, इंडियन Air Force और इंडियन Coast Guard, तो इसको भी भूलना नहीं है आपको, हाला कि यहां पर बात हो रही है, CDS के मामले में, मैं जो हम लोग बात कहलेंगे, वो इंडियन Army, इंडियन Navy और इंडियन Air Force, तो यह हमारी जो तीनों Forces हैं, तो इनको Coordinate करने का काम करती है, CDS, CDS Order देती है, इन तीनों Forces के Chief को, कि Coordinate तरीके से यह Operation Conduct कर सके, और भी कावी सारे काम होते हैं, CDS के, बट हमारी Government, या फिर हमारा PMO, Prime Minister Office, यह Direct CDS को जो है, वो Order दे, और CDS PMO के बिहाफ में, जो भी Operation Conduct करना है, या जो भी Strategy है, या जो भी Message जो है, वो पहुचाना है, तीनों Forces तक, तो वो पहुचा है, तो एक Coordination Link, या फिर Single Point Military Advisor भी, जैसे कि तीनों जो Forces हैं हमारी, उनको किस चीज की आवशकता है, क्या काम कर सके, और जो है, वो ला सके, उससे Related, या फिर अगर Budget की बात हो रही है, जैसे Air Force की पास Budget नहीं है, उनको कुछ चीज की Requirement ए, Defense Related Product की, उसका discussion किया जा सके, कहाँ पर? Parliament के अंदर, तो यह सब चीज है, इस पर काम करती है CDS, तो आप Simple तरीके से यह समझो, CDS का काम क्य है, CDS का काम ने, इनकाम, और CDS एक 4-star General हम लोग को देखने को बिलते हैं, और Permanent Chairman, Chief of Staff Committee के भी है यह, Chief of Staff Committee जिसमें, तीनों Services के Chief के Members होते हैं, उसके भी Head CDS हम लोग को देखने को बिलते हैं, इनके Core Functions की बात करें, तो भारतिय सेना के तीनों शशेस्त्र बलों के मध्य, अधिक से अधिक कालमेल को बढ़ावा देना, और अंतर सेवा संघर्ष को नियूंतम करना, इनका Main और Core Function हम लोग को देखने को बलता है, कारे हम लोग को देखने को बलता है, और जितने भी खरीदारी से Related, या फिर Procurement से Related, या Planning से Related, जो भी Decision होतें तीनों Forces के, वो इस भी उन Decision में अपना Role Play करता है, की Improvement, की किस प्रकार से हम Improve कर रहें, या फिर अगर तीनों Forces मिलकर कोई Operation करना चाहरा है, थेटर कमांड जिसको हम लोग बोलता है, उसका नेतरित्व भी CDS करता है, तो ये Point भी आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना, CDS एक थेटर Command बना कर, तीनों Forces को एक जगा बरतेनात करके, आप कह सकते हैं की, जो Multiforce Operation वह है, वो कंड़क किया जाता है, और इवन Honorable Prime Minister के नेतरित्व में, जो परमानू कमांड प्राधीकरण है, Nuclear Command Authority है, तो उसके भी ये Military Advisor होते हैं, CDS, और साथी साथ अंतरिक्ष और Cyber Space जैसे नए य इतरित भी करते हैं, मतलब नए नए जो Areas जो उभर रहे हैं, जैसे Cyber Space का Area, जैसे की Space का Area, तो Space में जो हमारी Satellites हैं, उनको भी Protect करना है, आज की Rate में तो हम लोग को देखने को मिल रहा है की, Satellite Missiles वगिरा भी जो है, वो लॉंच की हुई है, आप कोई मुझे बता सकता है क नीचे Comment Box पर लिखकर की, इंडिया की कौन सी Missile है, जो की Satellite पर Attack कर सकती है, इतनी दूर दराज की Satellite पर सटीक तरीके से, प्रिसाइस तरीके से Attack कर सकती है, बताओ जरा कौन सा Mission है हमारा, जिसके थूर हमने वो Satellite जो है, वो Launch करी है, हमारी Missile जो है, वो Launch करी है, से की Cyber Space हो गया, अंतरिक्ष हो गया, तो ऐसे जो Areas है, इस पर Security परस्पेक्टिव से, जब भी भी कोई DCN लिया जाता है, तो उसमें CDS का भी एक बहुत Important रोल होता है, साधी जाट Defense Acquisition Council जो है, रक्षा अधीगरण परिशत जो है, Defense Planning Committee जो है, रक्षा योजना समीती जो है, इसके भी सदस ये CDS हम लोग को देखने को बलते हैं, तो ये कुछ Important Points है, CDS से Related, जो कि आपको बहुत अच्छे से पता होना चाहिए, और एक और मैं Important चीज इन से Related बताना चाहूंगा, जो भी वेक्ति CDS के पद से, अपने Tenure को Complete करते हैं, तो उसके बाद, वो किसी भी Government Office इसमें उनको Employment नहीं मिलती, First Point, Second Point, जैसे ही CDS की Post को एक वेक्ति छोड़ते हैं, उसके 5 सालों तक, Maximum 5 Years तक, उन्हें कोई भी अगर Job करनी है, चाहिए Private Job क्यों नहीं हो, तो उसके लिए उन्हें Permission नहीं नहीं पड़ेगी, Ministry of Defense से, और Ministry of, या फिर PMO Office से, बिना Approval के, बिन Permission के फिर वो नहीं कर पाएंगे, कही पर भी Job नहीं कर पाएंगे, 5 Years तक, जैसी वो छोड़ते हैं CDS की Post को, उसके 5 Years तक ये कुछ Conditions होती है, जो उन्हें Follow करनी होती है, या फिर आप कह सकते हो, Restrictions होते हैं उनके उपर कुछ, क्योंकि एक Important पद है यार यह, चलिए, तो य बहुत अच्छे से आपको ये topic समझ में आ गया होगा